Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ बीटरूट का पराठा। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं। मैंने एक फ्रेश बीट लिया है जिसे मैं रफली चॉप कर लूँगी। बीट रूट काफ़ी ज़्यादा आयरन से भरपूर और अपने शरीर के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब लूँगी एक अदरक का टुकड़ा, इसको भी रफली चॉप कर लूँगी। सात से आठ लहसुन की कलियाँ डालूँगी और दो हरी मिर्च को भी काट लूँगी और इन सभी का मिक्सर ग्राइंडर में पेस्ट बना देंगे। पेस्ट बना लिया। अब दो कप गेहूँ का आटा लेंगे और ये बीटरूट के पराठे खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। अब स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। मैंने वन फोर टी स्पून नमक लिया है और वन फोर टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। वन फोर टी स्पून धनिया पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा जीरा डालूँगी और वन फोर टी स्पून जीरा पाउडर डालूँगी और आधा चम्मच मैगी मसाला डालूँगी। आप इसकी जगह गरम मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और लास्ट में ऐड करेंगे बीटरूट का पेस्ट जो बनाया था हमने पहले। इन सबको अच्छे से मिक्स करते हुए सॉफ्ट आटा गूंथ लेंगे। चलिए आटा गूंथते हुए थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। आधे से ज़्यादा लोगों को और बच्चों को ऐसे हार्ड बीट पसंद नहीं होते हैं। इस तरह से बनाकर पराठा खिलाओगे तो सबको ज़रूर पसंद आएगा। बातें करते हुए हमने आटा गूंथ लिया है। अब इसमें थोड़ा सा घी लगाएँगे। घी लगाने के बाद वापस आटा थोड़ा सा गूंथ लेंगे और 10 मिनट के लिए ढक लगा के रख देंगे। 10 मिनट बाद ढक हटाएँगे और हल्के हाथों से आटे को गूंथ लेंगे। आटा हमें एकदम सॉफ्ट गूंथ कर तैयार करना होगा। देखिए इस तरह से। अभी मैं पेड़ा या लोई बनाऊँगी। थोड़ा सा आटा लूँगी और हाथों से पेड़ा बना लूँगी। आप अपने अकॉर्डिंग पेड़ा या लोई का आटा लीजिएगा। आपको कितना मोटा या पतला रखना है पराठा। और चकले पे थोड़ा सा सूखा आटा डालूँगी और रोटी की तरह बेल लेंगे। आप किसी भी साइज़ का बना सकते हो, ट्रायंगल, स्क्वायर एंड गोल, वो आपके ऊपर है आप कौन से शेप का बनाना चाहते हो। थोड़ा थोड़ा सूखा आटा हम स्प्रिंकल करते रहेंगे चकले पे ताकि चिपके ना। अब रोटी या पराठे को हमने बेल लिया है। अब तवा गरम करेंगे। तवा गरम होने के बाद तवे पे रख लेंगे। एक साइड से सेकेंगे। फ्लेम को स्टार्टिंग में हमें तेज़ रखना है, उसके बाद थोड़ा सा मीडियम रख लेंगे और एक साइड से थोड़ा सेकने के बाद पलटा लेंगे और घी लगा देंगे। दूसरी साइड से भी पलटा लेंगे और घी लगाएँगे। आप रिफाइंड ऑयल एंड बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और स्टेप चूल्हा से प्रेस करते हुए आगे पीछे सेक लेंगे और पराठा बनकर तैयार है। अब दूसरा पराठा भी हम इसी तरह बना लेंगे। आप लोई या पेड़ा अपने हिसाब से लीजिएगा, आपको पराठा कितना मोटा या पतला रखना है। अब दूसरा पराठा भी हमें इसी तरह बेलेंगे।
और सेकेंगे भी इसी तरह। एक साइड से थोड़ा सा सेकने के बाद दूसरी साइड पलटा लेंगे और थोड़ा सा घी लगा लेंगे और दूसरी साइड से भी पलटा के घी लगा लेंगे और स्टेप चूल्हा से प्रेस करते हुए दोनों साइड से सेक लेंगे और दूसरा पराठा भी बनकर तैयार है। और इसी तरह से हम सारे पराठे बना लेंगे। तो लीजिए गर्मा गर्म हमारे बीटरूट के पराठे बनकर तैयार है और खाने में बहुत ही बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। ये रेसिपी आप लोग भी ज़रूर ज़रूर बनाइएगा घर पे और सबको खिलाइएगा।